जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, डियर बच्चों, मैं हेमंत प्रजापति आप सबका स्वागत करता हूं आपकी अपनी प्यारी सी चैनल H.P chemistry classes में। डियर, जैसे कि आप जानते हैं कि अभी तक हम छोटे-छोटे टॉपिक पढ़ रहे हैं और अच्छे से प्रयास कर रहे हैं। आइए डियर, हम बात करते हैं लवण, जिसे हम बोलते हैं salt. Salt या लवण होते क्या हैं, यह कितने टाइप के होते हैं और लवण की परिभाषा हो क्या सकती है। जैसा कि आप जानते भी हैं कि हमारा जो साधारण नमक होता है, जो हम खान पान में यूज करते हैं, जिसका फॉर्मूला NaCl है, यह भी एक प्रकार का क्या है, लवण ही है। ठीक, तो इसको हम लवण क्यों कहते हैं, इसको लवण कहने का क्या कारण है, इस सभी चीज़ों को हम इस छोटी सी वीडियो में जानेंगे। ध्यान रखिए, समझने का प्रयास कीजिए, आपको समझ में आएगा। आपने अभी तक पढ़ा है अम्ल, आपने क्या पढ़ा है, अम्ल, और आपने पढ़ा है क्षार, अच्छे से पढ़ा है। आपको पता है कि अम्ल क्या होते हैं, जो H plus देते हैं। आपको पता है क्षार क्या होते हैं, जो OH माइनस देते हैं। ठीक, यही क्षार है, अम्ल क्षार है, जानते हो अच्छे से। यही यहाँ बताया जाता है कि लवण का मतलब है कि जब आपका कोई भी अम्ल और आपका कोई भी क्षार आपस में कोई रिएक्शन करे, आपस में परस्पर मिल जाए, तो उस स्थिति में जो कुछ बनता है वही हमारा लवण कहलाता है, वही हमारा क्या कहलाता है, लवण। इससे हम कह सकते हैं कि अम्ल व क्षार की पारस्परिक क्रिया के कारण, कारण उत्पन्न उत्पाद लवण कहलाता है, ऐसा हम कह सकते हैं। ठीक है, अच्छे से कह सकते हैं। क्यों कह सकते हैं, आप जानते भी हो कि जब अम्ल और क्षार आपस में मिलते हैं तो क्या बनता है, लवण और जल। और अम्ल और क्षार जब आपस में मिलते हैं और लवण जल बनाते हैं, ऐसी क्रिया को हम, और आप जानते हैं, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहते हैं, जिसे हम बोलते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया। क्या कहते हैं इसे? उदासीनीकरण अभिक्रिया। ठीक है, इस बात को आप हमेशा जान के रखना। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर कहें तो जैसे अम्ल हो गया हमारा एच सी एल, क्षार हो गया हमारा एन ए ओ एच, इन दोनों की परस्पर क्रिया होगी। क्या होगी? आपस में क्रिया होगी। तो ये एन ए और ये सी एल आपस में निकलेंगे ही निकलेंगे और क्या देंगे? एच टू ओ, लवण बना के देंगे। ये जो बना है ना ये एन ए सी एल, ये लवण कहलाता है। क्या कहलाता है ये? लवण। ये अम्ल और ये क्षार आपस में मिले तो क्या बना? एन ए सी एल। ये देखो ना तो ये अम्ल है क्योंकि इसके पास ना तो एच है, ना ये क्षार है, ना क्योंकि इसके पास ना तो ओ एच है, तो ये क्या कहलाएगा? लवण कहलाएगा। अगर एच होता तो अम्ल होता, ओ एच होता तो क्षार होता, और कुछ नहीं है तो डियर अम्ल ही, वो लवण ही कहलाता है। डियर इतनी बात तो आपको समझ में आ चुकी, बहुत धीमे धीमे चार मिनट में इतनी बात कंप्लीट की है मैंने। अब आइए बात होती है लवणों का वर्गीकरण। लवणों का वर्गीकरण, classification of salt. ठीक, तो लवण डियर हम नाम लिख दे रहे हैं पहले, ये छह टाइप के होते हैं सर, तीन, चार, पाँच और छह। लवण कितने टाइप के होते हैं? सिक्स टाइप के। कौन कौन से होते हैं वो आप ध्यान दीजिए। एक होता है सामान्य लवण, या इसी को बोलते हैं हम सरल लवण। दूसरा होता है हमारा अम्लीय लवण, ठीक है। और तीसरा होता है हमारा क्षारीय लवण। कौन सा लवण होता है बोलो बच्चों? क्षारीय लवण। और अगला होता है मिश्रित लवण, ठीक है। और अगला होता है हमारा द्विक लवण, ठीक। और लास्ट होता है आपका जटिल लवण या complex salt या संकुल लवण हम जिसे कहते हैं, ठीक है। थोड़ी सी बात समझ में आई इन पांच मिनट के अंतराल में कि लवण होते क्या हैं, लवण कौन कौन से हैं, जी हमने आपको बताया, ठीक है।
चलें, चलिए आगे हम बात करें। सबसे पहले बात कर ले रहे हम सामान्य लवण की, कि सामान्य लवण, ठीक। तो बात करते हैं सामान्य, या इसी को बोलते हैं सरल लवण, ठीक है। सरल या लवण या सामान्य लवण होते क्या है, ध्यान देना। सामान्य या सरल लवण का मतलब होता क्या है, तो ये ध्यान देना। सामान्य लवण मैं बिल्कुल बेसिक सी सीधे पॉइंट बाय पॉइंट बात करता हूं। सामान्य सरल लवण को बोलते हैं कि ऐसे लवण में, ऐसे लवण जिसमें विस्थापनीय H plus या OH माइनस नहीं होते, इस बात ध्यान देना। मतलब सामान्य लवण का मतलब है ना तो उसमें H plus हो ना OH माइनस हो, और H plus कैसे, विस्थापित वाले जो त्यागे गए हुए हों, जो अलग किए गए हों, और OH माइनस, ऐसा कुछ ना हो। जैसे आपको कह दे हम K2SO4, इसमें कोई H है नहीं है ना, ये सामान्य लवण कहलाएगा। जैसे आप कह दे KCl, इसमें कोई H plus है क्या, नहीं है। OH है क्या, नहीं है, क्या कहे सामान्य लवण, समझ रहे। जैसे लिख दिया ZnSO4, zinc sulphate, इसमें कोई H plus है, OH माइनस है, नहीं है ना, तो ये सरल या सामान्य लवण कहलाएगा। इसके ऊपर देखिए NaCl बनाया था, NaCl कैसा लवण है, सामान्य लवण है आपका, सामान्य लवण है। क्यों? क्योंकि NaCl ना तो H plus है ना OH माइनस है, तो ये सामान्य लवण कहलाएगा। जिसके पास ना तो H plus हो ना OH माइनस हो, वह सामान्य लवण कहलाता है, ठीक है। आइए सामान्य लवण के बाद हम बात करते हैं अम्लीय लवण की, ठीक है। अगर अम्लीय लवण की यदि हम बात करें तो होता क्या है, इसके एक मिनट रुकना, एक मिनट, एक मिनट सर। चलिए अम्लीय लवण की बात करें तो अम्लीय लवण भी कहलाते हैं जिसके मतलब जिसमें H plus हो, विस्थापनीय H plus हो। जैसे एग्जाम्पल बता रहा हूं, डायरेक्ट थ्योरी लिख रहा हूं। जैसे NaHSO4, इसकी में देखिए क्या है, H है आपका। जैसे लिखता है कि HCO3, इसमें क्या है, H है ना, तो ये कहलाएंगे अम्लीय लवण। इस प्रकार के अर्थात ऐसे लवण जिसमें विस्थापनीय, जिसमें विस्थापनीय, जिसमें विस्थापनीय H plus होता है। इस बात को आप ध्यान देना है, ये कहलाने के अम्लीय। अब बात करें क्षारीय, सभी प्रकार के लवण जान लेंगे हम अभी। क्षारीय लवण acidic salt कहलाते हैं कि ऐसे लवण जस्ट उल्टा जिसमें OH माइनस हो। जैसे देखो, जैसे हमने लिखा Z N O H C L, इसके पास क्या OH है, ये क्षारीय लवण कहलाएगा। जैसे M G O H C L, ये कहलाएगा क्षारीय लवण कहलाएगा। बात समझ में आ गई? ये सब के सब क्षारीय लवण हैं। आप मिश्रित लवण और समझ लीजिए, यहाँ पर लास्ट एक पोजीशन और समझ लीजिए, फिर आगे पन्ना पलटाते हैं। मिश्रित लवण, मिश्रित लवण भी एक एग्जाम्पल जानना है आपको। मिश्रित लवण का एक एग्जाम्पल जिसका नाम है C A O C L two, जिसे हम बोलते हैं ब्लीचिंग पाउडर, या जिसे हम बोलते हैं विरंजक चूर्ण। ठीक है, ये कहलाते हैं मिश्रित लवण। क्या कहलाएंगे? मिश्रित लवण का एग्जाम्पल है। अब चलिए अगली हेडिंग के बारे में हम जानें तो अब जान लीजिए आप द्विक लवण। ठीक, तो द्विक लवण जो होते हैं ये कैसे बनते हैं? तो ये द्विक लवण जो है दो सरल लवणों को या दो सरल लवणों के जलीय विलयन का क्रिस्टलीकरण से बनते हैं या वाष्पीकरण से बनता है, वाष्पीकरण से। ये ध्यान देना, ये थोड़ी थ्योरी नॉर्मल सी लिखी है आपके लिए कि अगर क्वेश्चन पूछे कि दो लवण कैसे बनते हैं तो आप बता सकते हैं कि यदि दो सरल लवणों को आप लें और उनका क्रिस्टलीकरण कर दें तो बन जाएंगे आपका। दो सरल लवणों को क्या कर दें, जलीय विलयन का वाष्पीकरण करा दें तो आपको क्या बन जाएगा, ये कंपाउंड बनकर तैयार होगा। जैसे एग्जाम्पल आप फिटकरी ले लीजिए, K two S O four A L two S O four का होल थ्राइस इंटू चौबीस एच टू, या एक थी एग्जाम्पल ले लीजिए K C L M G C L two K C L into M G C L two into six H two, ये कहलाता है फिटकरी, जिसे हम बोलते हैं पोटास एलम, इसे बोलते हैं हम कार्नेलाइट, एक दो एक लवण होते हैं आपके, ठीक है। इसी प्रकार एक लास्ट पॉइंट बचा जिसे बोलते हैं जटिल लवण या संकुल लवण। जटिल लवण को पहचानने की सीधी सीधी कला है कि बड़ा कोष्टक आपको जहां भी मिले तो समझ जाना जटिल लवण है। जैसे एग्जांपल ले लें हमने के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स, ये जटिल लवण है। या आपको लेके जाएं दूसरे एग्जाम्पल सी यू, इधर लिखना हूँ, ठीक है, कि बड़ा कोष्टक लिया, सी यू लिया, एन एच थ्री का होल फोर लिया और कोष्टक के बाहर एस ओ फोर लिखा। इस प्रकार के एग्जाम्पल आपको मिल जाए तो समझ जाना वो जटिल लवण की संभावना बताता है। देखो बिल्कुल सिंपल थे सभी लवण, क्या थे? सरल लवण में क्या होता है? सरल लवण जैसे आपका एन ए सी एल, ना तो कोई एच है ना ओ एच है, और अम्लीय लवण में एच पाया जाता है और क्षारीय लवण में ओ एच मिलेगा बीच में, ठीक है, अम्ली अम्लीय होगा क्षारीय होगा। और जटिल लवण में इस प्रकार बड़ा कोष्टक होगा, दो एक लवण में इतना बड़ा बड़ा सूत्र मिलेगा आपको, और मिश्र लवण में एक C O C L two example रखना है। ये आपके एग्जाम्पल हुए। ये आपका कंप्लीट हुआ लवण के बारे में पूरी जानकारी। अगर समझ में आई हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, और नहीं भी आई हो तो भी कमेंट कीजिए, जिससे समस्या आपको हो तो आप हमें क्लियर बता सकते हैं, क्योंकि नेक्स्ट टॉपिक हम फिर लेकर आएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें। हम आपसे फिर मिलेंगे। जय हिंद।